नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं दोस्तों, जहां पर एक एक करके चलेंगे दिन भर की सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो में पहुंचाएंगे, जहां पर दोस्तों जानेंगे कि विपक्ष यहां पर हुआ बेकाबू, संसद से लेकर के सड़क तक संग्राम देखने को मिल रहा है। जंतर मंतर पर बुलाया गया है देश का सबसे बड़ा आंदोलन। Rahul Gandhi बोले अब आर या पार। तो वहीं जानेंगे खबर में कि नीतीश कुमार एक बार फिर से पलटी मारने की तैयारी कर रहे हैं। इंडिया का पीएम कैंडिडेट ना बनाए जाने के कारण एनडीए में हो सकते हैं एक बार फिर से शामिल। सूत्रों के अनुसार बड़ी खबर बुलाई है यहां पर बड़ी बैठक। तो वहीं दोस्तों अगली खबर में जानेंगे, खोखले निकले हैं यहां पर विकास के सारे दावे। बीजेपी सरकार में देश पर कर्ज 200 लाख करोड़ पार हुआ है, चेतावनी जारी हो चुकी है। जानेंगे क्या है पूरी खबर। इसके साथ ही दोस्तों बताएंगे कि चुनाव आयोग के दफ्तर पहुंची है इंडिया गठबंधन के नेताओं की बड़ी टीम, बैलेट से चुनाव कराने के लिए दिया गया है प्रस्ताव। इसी प्रकार की तमाम बेहद बड़ी खबरें दोस्तों आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे। तो वहीं दोस्तों अगर आप लोग भी ईवीएम के बजाय बैलेट पेपर के जरिए चुनावों की मांग करते हैं और बैलेट पेपर के समर्थन में हैं तो वीडियो को लाइक करके अपना समर्थन जरूर ही दर्ज करवाइएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा दोस्तों वी सपोर्ट बैलेट पेपर। जो पहली बड़ी खबर आ रही है बताते चलें, बड़ी खबर दोस्तों सामने निकल के आ रही है, विपक्ष का संसद से विजय चौक तक मार्च। मल्लिकार्जुन खड़गे बोले संसद सुरक्षा चूक पर मांग रहे थे जानकारी और हमें ही कर दिया निलंबित। विपक्षी सांसदों ने 143 सांसदों के निलंबन के खिलाफ संसद भवन से विजय चौक तक मार्च निकाला है। मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा है कि हम संसद सुरक्षा चूक का मामला उठा रहे थे, हमारी मांग थी कि इस पर गृह मंत्री अमित शाह जानकारी दें, लेकिन हमें ही निलंबित कर दिया गया। और बताते चलें कि Rahul Gandhi, सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे समेत तमाम दिग्गज यहां पर नेता इस मार्च में शामिल हुए हैं। आप संसद से सड़क तक यहां पर संग्राम देखने को मिल रहा है। और इतना ही नहीं दोस्तों, आप लोगों को यहां पर बताते चलें, और वहीं मल्लिकार्जुन खड़गे ने जोरदार हमला करते हुए कहा है कि पीएम मोदी संसद छोड़ करके हर जगह पर बोलते हैं। और इतना ही नहीं, यहां पर विपक्ष ने बड़ा ऐलान कर दिया है। आप लोगों को बताते चले, यहां पर सरकार की तानाशाही के खिलाफ जंतर मंतर पर कल विरोध प्रदर्शन बुलाया गया है। विशाल विरोध प्रदर्शन यहां पर किया जाएगा, जो यहां पर तानाशाही चल रही है उसके खिलाफ में। और इतना ही नहीं, इसके साथ ही जो अगली खबर आ रही है बेहद ही चौंकाने वाली खबर है। विपक्षी गठबंधन इंडिया ने की है ईवीएम के बजाय बैलेट पेपर से चुनाव कराने की मांग। दिग्गज नेताओं की टीम पहुंची है। यहां दोस्तों चुनाव कराने के तरीके को लेकर के विपक्षी इंडिया गठबंधन ने चुनाव आयोग को सुझाव भेजे हैं। यहां पर कुछ सुझाव की शकल में है, सवाल भी है। दिल्ली में अपनी चौथी बैठक में विपक्षी गठबंधन ने प्रस्ताव पारित कर चुनाव आयोग से मांग की है कि मतपत्रों के जरिए चुनाव करवाए जाएं और अगर ऐसा नहीं हो सकता है तो मतदाता सत्यापित पर्चियों की यहां पर सौ फीसदी गिनती की जाए। और इतना ही नहीं, आप लोगों को बताते चले यहां पर जो टीम पहुंची चुनाव आयोग, उसका यहां पर सुझाव है कि मतदान के दौरान पर्ची को बॉक्स में डालने की जगह इसे मतदाता को सौंपा जाए और वह अपनी पसंद को यहाँ पर सत्यापित करने के बाद इसे मत पेटी में डाल दे। विपक्षी नेताओं का दावा है कि चुनाव आयोग ने ज्ञापन का जवाब नहीं दिया है। दरअसल हाल ही में पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद मध्य प्रदेश के नतीजों को लेकर के सवाल उठे। कहा गया कि नतीजा पूर्व सर्वेक्षण के ज़रिए वहाँ के परिणाम के बारे में पहले से माहौल बनाने की कोशिश की गई। यह एक गंभीर बात है। लोकतंत्र पूरी तरह से बीजेपी सरकार खत्म कर देना चाहती है और एक पार्टी का शासन लागू करना चाहती है, जो कि बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ये यहाँ पर दोस्तों कुछ सुझाव चुनाव आयोग को ज्ञापन के ज़रिए दिए हैं इंडिया गठबंधन ने और मांग की है कि यहाँ पर ईवीएम के बजाय बैलेट पेपर के ज़रिए चुनाव करवाया जाए या फिर वीवीपैट पर्चियों की सौ फ़ीसदी गिनती की जाए। आप लोगों के अनुसार यहाँ पर क्या सही रहेगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर ही अपनी राय भी ज़रूर लिखिएगा दोस्तों। जो अगली अपडेट आ रही है उसकी तरफ़ बढ़ते हैं। मोदी सरकार के राज में लगातार यहाँ पर देश पर कर्ज बढ़ता ही जा रहा है। भारत पर बढ़ा कर्ज का बोझ 205 लाख करोड़ पहुँचा आंकड़ा। आईएमएफ ने भी चेतावनी जारी कर दी है। खबर बताते चलें, बीते वित्त वर्ष की जनवरी मार्च तिमाही में कुल कर्ज दो दशमलव चौंतीस लाख करोड़ डॉलर या करीब कह लीजिए 200 लाख करोड़ रुपए था, जो कि चालू वित्त वर्ष की सितंबर तिमाही में बढ़कर के 205 लाख करोड़ रुपए हो गया है। और वहीं आईएमएफ ने कर्ज को लेकर के चेता भी दिया है। केंद्र की मोदी सरकार को आईएमएफ ने बड़ी चेतावनी जारी की है। बताते चलें, आईएमएफ ने कहा है कि केंद्र और राज्यों को मिलाकर के भारत का जीडीपी के 100 फ़ीसदी से ऊपर यहाँ पर कर्ज जल्द ही पहुँच सकता है। ऐसे में लॉन्ग टर्म में कर्ज चुकाने में दिक्कत पेश आ सकती है। राज्यों की स्थिति काफ़ी खराब होती जा रही है, दिन पर दिन कर्ज बढ़ता ही जा रहा है और देश पर तो कर्ज 205 लाख करोड़ का पहुँच गया है। यह खबर गोदी मीडिया नहीं दिखाएगा क्योंकि उनके आका की इजाज़त ही नहीं है। लेकिन आप लोग ये सच्चाई जानिए। इसके साथ ही जो अगली अपडेट आ रही है उसकी तरफ़ बढ़ते हैं। नीतीश कुमार एक बार फिर से पलटी मारने की तैयारी में नज़र आ रहे हैं। विपक्ष में पीएम चेहरे पर मतभेद के बीच नीतीश कुमार ने बुलाई जेडीयू की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बड़ी बैठक, बड़ी घोषणा यहाँ पर संभव है। जी हाँ दोस्तों, बताते चलें कि जेडीयू लगातार यहाँ पर मांग करती आई है कि लोकसभा चुनाव के लिए विपक्ष के प्रधानमंत्री उम्मीदवार नीतीश कुमार को घोषित किया जाए, लेकिन ऐसा फ़िलहाल के लिए होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है, जिसके कारण अब यहाँ पर हलचल तेज हो गई है। आप लोगों को दोस्तों बताते चलें, 29 दिसंबर को जेडीयू राष्ट्रीय परिषद की बैठक भी बुला ली गई है, जिसमें बड़े फैसले का यहाँ पर अनुमान लगाया जा रहा है। बड़ा फैसला यह हो सकता है कि अध्यक्ष बदला जा सकता है और नए अध्यक्ष के साथ एनडीए में जाने का फैसला भी संभव है। ये यहाँ पर सूत्रों का भी बड़ा दावा है दोस्तों। इसके साथ ही जो अगली खबर आ रही है उसकी तरफ़ बढ़ते हैं। यहाँ पर मोदी सरकार की नीयत का खुलासा कर दिया है कांग्रेस पार्टी ने। तीन क्रूर कानून पारित कराने के लिए निलंबित किए गए विपक्षी सांसद कांग्रेस ने अमित शाह पर लगाए गंभीर आरोप। कांग्रेस ने आरोप लगाया है कि इंडिया गठबंधन के 140 से अधिक सांसदों को इसलिए संसद से बाहर कर दिया गया ताकि गृहमंत्री अमित शाह बिना किसी असहमति के लोकसभा से तीन क्रूर कानूनों को पारित करवा सकें। लोकसभा ने तीन प्रमुख विधेयकों को पास भी कर दिया है। बताते चले, कांग्रेस के महासचिव जयराम रमेश ने कहा कि गृहमंत्री ने तीन क्रूर आपराधिक न्याय विधेयकों को लोकसभा से बिना किसी असहमति के पारित करवा लिया है। लोकसभा के अंदर विरोध करने वाले सांसद ही नहीं रहे, यानी कि उनको निलंबित कर दिया गया। बहुत कम ही संख्या में विपक्षी सांसद सदन के अंदर मौजूद थे, क्योंकि ज्यादातर को तो यहाँ पर बीजेपी सरकार ने मनमानी करते हुए सदन से बाहर करवा ही दिया है और राज्यसभा से भी इस बिल को पास करवा ही लेगी मोदी सरकार, क्योंकि वहाँ भी यहाँ पर कई सांसदों को बाहर किया गया है सदन से। यानी कि कुल मिलाकर के देख सकते हैं कि अपनी मनमानी पर उतर आई है ये केंद्र सरकार। इसके साथ ही दोस्तों जो अगली खबर आ रही है उसकी तरफ बढ़ते हैं। Rahul Gandhi गोदी मीडिया पर जमकर के भड़के। जी हाँ दोस्तों, Rahul Gandhi ने कहा है कि मीडिया 140 से ज्यादा सांसद जो निलंबित हो गए हैं वो मुद्दा हटा करके मिमिक्री का मुद्दा चला रहा है। इस पर Rahul Gandhi ने गोदी मीडिया को लताड़ दिया है। Rahul Gandhi ने कहा है कि थोड़ी तो न्यूज दिखा दिया करो सच्चाई वाली, बिल्कुल एक ही लाइन पर मत चलो। ये यहां पर Rahul Gandhi का भी बयान सामने निकल के आ चुका है। दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार थे दोस्तों जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, ज्यादा से ज्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, और चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को जरूर ही सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।